हेलो, नमस्कार साथियों, मैं आपके लिए BA 1st year के Sociology के कुछ important question लेके आया हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा कि परिवार की परिभाषा दीजिए तथा सामाजिक नियंत्रण में परिवार का महत्व बताइए। अथवा में दिया हुआ है कि सामाजिक नियंत्रण को बनाए रखने में परिवार के कार्यों का वर्णन कीजिए। इसके बाद अथवा में और क्वेश्चन दिया हुआ है कि परिवार की अवधारणा स्पष्ट कीजिए, सामाजिक नियंत्रण में परिवार की भूमिका कर उल्लेख कीजिए। तो इसका आंसर है कि मानव समाज के संपूर्ण इतिहास में परिवार सामाजिक नियंत्रण का सबसे प्रभावपूर्ण अभिकरण रहा है। कूले का मत है कि परिवार एकमात्र ऐसा समूह है, परिवार एकमात्र ऐसा समूह है जो बालकों की मानसिकता और आदर्शों का निर्माण करता है। मतलब कूले ने क्या कहा, कूले का जो मत था उसने कहा कि परिवार एकमात्र ऐसा समूह है, एक ऐसा समूह है जो बालकों की मानसिकता और आदर्शों का निर्माण करता है। बालकों का पालन पोषण, संस्कृति की सीख तथा एक दूसरे को सहयोग देने की शिक्षा परिवार के ऐसे कार्य हैं जो किसी भी दूसरे मानव समूह द्वारा इतने प्रत्यक्ष तथा अनौपचारिक रूप से पूरे नहीं किए जा किए जा सकते। समाज के अस्तित्व की रक्षा करने वाले सभी कार्यों को पूरा करने का दायित्व तो परिवार का ही है। सभी विद्वान परिवार को न केवल सामाजिक संरचना की एक केंद्रीय इकाई मानते हैं, बल्कि सामाजिक नियंत्रण की व्यवस्था में भी इसके मौलिक योगदान का स्वीकार करते हैं। परिवार व्यक्ति की कुछ ऐसी आवश्यकताओं को पूरा करता है जो किसी भी दूसरे समूह द्वारा पूर्ण नहीं की जा सकती। यही कारण है कि व्यक्ति के व्यवहारों पर नियंत्रण बनाए रखने में परिवार सबसे अधिक प्रभावशाली सिद्ध हुआ है। इसके बाद हम देखते हैं परिवार की अवधारणा। तो इसमें है कि शाब्दिक दृष्टिकोण से अंग्रेजी का फैमिली शब्द लैटिन भाषा के फैमिली शब्द से बना है। मतलब फैमिली शब्द जो है वो लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है? फैमिली शब्द से बना है, जिसका अभिप्राय है सेवा करना, सॉरी सेवा भाव। इस प्रकार यह कह सकते हैं कि परिवार जो है वो सेवा पर आधारित व्यक्तियों का समूह है। एक अन्य दृष्टिकोण से ये कहा जा सकता है कि परिवार का आधार विवाह है। मतलब दूसरा जो दृष्टिकोण है, दूसरा जो एंगल है, उसको हम कह सकते हैं कि परिवार जो है वो क्या है, विवाह का आधार है, ठीक है ना। क्योंकि पति पत्नी तथा उनकी संतानों के स्थायी तथा अस्थायी संगठन को परिवार कहते हैं। क्लेयर के अनुसार देखते हैं, परिवार से हम संबंधों की वह अवस्था व्यवस्था समझते हैं जो माता पिता।
तथा उनकी संतानों के मध्य पाई जाती है। आगबर्न निमकॉफ के अनुसार परिवार लगभग एक स्थायी समिति है जो पति पत्नी से निर्मित होती है, चाहे उनके संतान हों अथवा ना हों, जिससे एक पुरुष या स्त्री अपने बच्चों के साथ रहते हैं। इसके बाद मजूमदार के अनुसार कि परिवार ऐसे व्यक्तियों का एक समूह है जो एक ही छत के नीचे निवास करते हैं। मजूमदार ने क्या कहा कि परिवार एक ऐसे व्यक्तियों का समूह है जो एक ही छत के नीचे या एक ही घर में निवास करते हैं, जो रक्त संबंधों से जुड़े होते हैं और उनमें इस बात की चेतना होती है कि वे एक ही स्थान, रुचि और पारस्परिक उत्तरदायित्व से बंधे हैं। इसके बाद में परिवार में कह रहा है कि सामाजिक नियंत्रण के एक प्रमुख साधन अथवा अभिकरण के रूप में अथवा सामाजिक नियंत्रण में परिवार की भूमिका क्या क्या है उसको हम देखते हैं। तो सामाजिक नियंत्रण की एक इकाई के रूप में परिवार का अत्यधिक महत्व है। परिवार व्यक्ति के जीवन में प्राथमिक संबंधों वाला समूह है जो बच्चों व सदस्यों के व्यवहार, आचरण, चरित्र आदि को प्रारंभ से ही नियमित व नियंत्रित करता है। सामाजिक नियंत्रण में परिवार की भूमिका को निम्न प्रकार स्पष्ट किया गया है। तो सबसे फर्स्ट है हमारा समाजीकरण द्वारा नियंत्रण। तो बालक परिवार में ही जन्म लेता है और जीवन पर्यंत समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा नियंत्रित रहता है। वास्तविकता तो यह है कि प्रारंभ में बालक एक प्राणीशास्त्रीय प्राणी होता है। प्रारंभ में जो बालक होता है वो कैसा होता है, एक प्राणीशास्त्रीय प्राणी होता है, किंतु परिवार के संपर्क में आते ही वह प्राणीशास्त्रीय ये प्राणी से सामाजिक प्राणी में परिवर्तित होना प्रारंभ करता है। मतलब जैसे जैसे जो बच्चा है, जो बालक है, वो मतलब समाज के संपर्क में आता है, ठीक है ना। बालक जो है वो प्राणीशास्त्रीय प्राणी होता है, किंतु परिवार के जैसे ही संपर्क में वो आएगा तो क्या बन जाएगा, वो सामाजिक प्राणी में परिवर्तित मतलब होना शुरू कर देता है। जन्म के साथ ही बालक को माँ के संपर्क में रहना पड़ता है और माँ के द्वारा ही उसकी भूख, प्यास आदि की व्यवस्था की जाती है। धीरे धीरे बालक अन्य पारिवारिक सदस्यों के संपर्क में आता है और परिवार के विभिन्न सदस्यों के व्यवहार के आधार पर अपना व्यवहार निर्मित करता है। मतलब परिवार के सदस्यों का जैसे व्यवहार होगा और उस बच्चे में मतलब उस बालक में वैसा ही व्यवहार निर्मित होगा। अच्छा कार्य करने पर माता पिता द्वारा बालक की प्रशंसा की जाती है और गलत कार्य करने पर दंड दिया जाता है। इस प्रकार परिवार में बालक के व्यवहार व कार्यों को समाज विशेष की आवश्यकताओं के अनुसार नियंत्रित किया जाता है।
<coughs> सेकंड पॉइंट है हमारा कि सद्गुणों के विकास द्वारा नियंत्रण। सामाजिक जीवन को प्रभावशाली ढंग से व्यतीत करने के लिए व्यक्तियों को विभिन्न सद्गुणों से युक्त होना आवश्यक है। सद्गुण जहाँ एक और व्यक्ति के विकास के लिए आवश्यक होते हैं, वहीं दूसरी ओर सामाजिक व्यवस्था एवं नियंत्रण को बनाए रखने में भी इनका विशेष महत्व है। किसका? सद्गुणों का। सद्गुणी व्यक्ति स्वभाव से ही नियंत्रित होता है। परिवार विभिन्न सद्गुणों के विकास का प्रमुख केंद्र होता है। परिवार जो होता है वो विभिन्न सद्गुणों के विकास का प्रमुख केंद्र होता है। परिवार में रहकर ही व्यक्ति प्रेम, सहयोग, आत्मत्याग, कर्तव्यपरायणता, परोपकार तथा सामाजिक अनुकूलन जैसे सद्गुणों को सीख पाता है। परिवार द्वारा प्रोत्साहित इन गुणों से युक्त व्यक्ति नियंत्रित रहते हैं। थर्ड है हमारा शैक्षिक कार्यों द्वारा नियंत्रण। परिवार की पाठशाला बालक के चरित्र और व्यक्तित्व के निर्णय में सॉरी निर्माण में अत्यधिक प्रभावशाली है। भारतीय इतिहास के पन्नों को पलटने से पता चलता है कि महापुरुषों की सफलता और श्रेष्ठ गुणों का श्रेय उनके माता पिता को है। मतलब जितने भी महापुरुष हुए हैं उनकी सफलता का श्रेय जो जाता है और उनके गुणों का जो श्रेय जाता है वो किसको जाता है? उनके माता पिता के लिए, जिनके संपर्क में महापुरुषों ने जीवन का प्रारंभिक काल व्यतीत किया। इसीलिए तो कहा जाता है कि वीर माताएं वीर पुत्रों को जन्म देती हैं। वास्तविकता तो यह है कि परिवार शैक्षणिक कार्यों के द्वारा समाज में सुव्यवस्था व शांति स्थापित करने में पर्याप्त सहयोग देता है। कुले ने कहा, कुले के मतानुसार परिवार को एक प्राथमिक समूह मानते हैं जो बालकों को एक आदर्श नागरिक बनाता है। मतलब परिवार ही है जो बालक को एक आदर्श नागरिक बनाता है। इसी प्रकार मेजनी ने लिखा है कि बालक माता के चुम्बन और पिता के वीर बाहों मतलब संरक्षण के मध्य नागरिकता का सर्वश्रेष्ठ पाठ सीखता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि परिवार के शैक्षणिक कार्य सामाजिक नियंत्रण में आधारभूत हैं। फोर्थ है हमारा यौन व्यवहार का नियमन। परिवार व्यक्ति की यौन क्रियाओं व यौन व्यवहारों पर नियंत्रण रखने वाली प्रमुख संस्था है। परिवार विभाग के द्वारा व्यक्ति की इस मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति कानूनी व सामाजिक तौर पर करता है। यदि व्यक्ति परिवार का सदस्य नहीं होता तो उसे यौन इच्छा की पूर्ति के लिए इधर उधर भटकना पड़ता है, वैश्यावृत्ति का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि परिवार के बाहर यौन संबंध अवैध व असामाजिक माना जाता है। इसलिए व्यक्ति परिवार के बाहर यौन संबंध स्थापित करने से डरता है।
फाइव हमारा विवाह संबंधी नियंत्रण। परिवार अपने सदस्यों पर विवाह संबंधी अनेक नियंत्रणों को लागू करता है। विवाह कब किया जाए, कहाँ किया जाए, ये सब परिवार ही निश्चित करता है। भिन्न भिन्न समाजों में विवाह संबंधी नियंत्रण एक समान नहीं है। मतलब भिन्न भिन्न अलग अलग समाज में विवाह का जो नियंत्रण है वो अलग अलग है। उदाहरण के लिए हम लोग देखते हैं कि हिंदू समाज में विवाह संबंधी रीति रिवाज मुस्लिम समाज के विवाह संबंधी रीति रिवाजों से पर्याप्त भिन्न है, मतलब अलग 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 है। इस प्रकार परिवार समाज के रीति रिवाजों के अनुसार विवाह संबंधी नियंत्रणों का पालन करते हुए विवाह के क्षेत्र, पद्धति आदि में आने वाली अनिश्चितताओं को समाप्त कर देता है, जिससे सामाजिक जीवन के नियमन व नियंत्रण में पर्याप्त सहायता मिलती है। सिक्स है हमारा सदस्यों की देखभाल। परिवार अपने सदस्यों की देखभाल करता रहता है। वास्तव में पारिवारिक देखभाल आगे चलकर सामाजिक नियंत्रण के एक प्रमुख साधन के रूप में कार्य करती है। परिवार के बड़े बूढ़े सदस्य अन्य सदस्यों के व्यवहार पर निगाह रखते हैं, ठीक है, और अनुचित कार्य करने पर उन्हें उचित तरीके से निर्देशित व नियंत्रित करते रहते हैं। उदाहरण के लिए यदि परिवार का कोई लड़का गली मोहल्ले में देर रात तक घूमता है तो माता पिता, दादी या बाबा उसे समझाते बुझाते हैं और भविष्य में उचित व्यवहार करने को प्रेरित करते हैं। सेवन पॉइंट है आर्थिक संरचना का केंद्र। परिवार आर्थिक संरचना का केंद्र है और इसके द्वारा ही सदस्यों का आर्थिक जीवन निश्चित होता है। परिवार का कौन सदस्य क्या कार्य करेगा, पारिवारिक संपत्ति का बंटवारा कैसे होगा, बड़े होकर व्यक्ति को कौन सा व्यवसाय अपनाना पड़ेगा आदि परिवार के द्वारा ही निश्चित होते हैं। मतलब ये सारी चीज़ें कौन निश्चित करेगा? परिवार ही निश्चित करेगा। इस प्रकार परिवार व्यक्ति की आर्थिक स्थिति को निश्चित करता हुआ उसे समाज में उचित स्थान प्रदान करता है। परिणाम स्वरूप सामाजिक जीवन में आने वाली अनिश्चितताएं स्वतः समाप्त हो जाती हैं। सरल व छोटे समाजों में परिवार के इस कार्य का विशेष महत्व है। यह पॉइंट है कि पारिवारिक नियमों एवं प्रतिबंधों द्वारा नियंत्रण। पारिवारिक नियमों एवं प्रतिबंधों का सामाजिक नियंत्रण में महत्वपूर्ण योगदान होता है। प्रत्येक परिवार के अपने कुछ नियम होते हैं जो व्यक्ति के आचरण को नियंत्रित करते हैं। मतलब व्यक्ति के आचरण को नियंत्रित कौन करता है? उसके परिवार के जो भी नियम हैं। इसके अतिरिक्त सदस्यों को कुछ प्रतिबंधों का भी पालन करना पड़ता है। ये नियम और प्रतिबंध सामाजिक संपर्क, ठीक है ना, खान पान, विवाह संबंध, पूजा पाठ, व्यवसाय आदि के संबंध में होते हैं। नवा पॉइंट है हमारा पारिवारिक दायित्वों द्वारा नियंत्रण।
प्रत्येक परिवार अपने सदस्यों की स्थिति अनुसार उनके दायित्व निश्चित करता है। दायित्वों के निर्धारण में स्त्री पुरुष का भेद, आयु एवं क्षमता को ध्यान में रखा जाता है। परिवार के सदस्य अपने उत्तरदायित्वों को पूर्ण करने में परस्पर सहयोग करते हैं। पारिवारिक दायित्वों को पूरा करने में व्यक्ति सामाजिक नियमों और कानूनों का पालन करता है। मतलब पारिवारिक जो भी उसके दायित्व हैं, जो भी उसके कर्तव्य हैं, उनको पूरा करने के लिए वो क्या करता है, सामाजिक नियमों का और कानून कानूनों का पालन करता है। इस प्रकार सभी सदस्यों द्वारा दायित्वों का निर्वाह करने में सामाजिक नियंत्रण बना रहता है। दसवां पॉइंट है हमारा धार्मिक विश्वासों द्वारा नियंत्रण। प्रत्येक परिवार किसी न किसी धर्म में विश्वास रखता है और उससे संबंधित धार्मिक क्रियाएं संपन्न करता है। प्रत्येक धर्म से संबंधित अनेक विश्वास होते हैं। ये विश्वास परिवार के सदस्यों के व्यवहार, विचारों, क्रियाओं आदि को नियंत्रित करते हैं। परिवार अपने सदस्यों में पाप पुण्य की भावना विकसित करके सामाजिक नियंत्रण में योगदान देता है। तो ये था आपका लॉन्ग क्वेश्चन।